नमस्कार दोस्तों वाईफडों में जमा बलगम को बाहर निकालने में मदद करती है और खांसी को ठीक करती है इसके अलावा अस्थमा ब्रॉंकाइटिस और सीओपीडी से पीडित व्यक्तियों को भी डॉक्तर वाईफडों को लेने की सला दे सकते हैं वाईफडों के सांस लेने के रास्ते को च इसकी वजह से अस्थमा ब्रॉंकाइटिस और सीओपीडी से पीडित व्यक्तियों को सांस लेने में आसानी हो जाती है वाईफाई एस सिरप के अंदर मेंथोल भी मौजूद होता है जो गले की खराश व गले के दर्द को ठीक करने में मदद करता है साइड एफेक्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में वाईफाई एस सिरप की वजह से कोई साइड एफेक्स नहीं होते हैं लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में वाईफाई एस सिरप की वजह से कुछ साइड एफेक्स हो सकते हैं जैसे मूं में सूखापन होना, सिरदर्ध होन गबराहट होना, चक्कर आना, शरीर में थकान वसुस्ती होना, नींद अधिक आना या नींद कम आना, उल्टी आना और उल्टी आने का मन होना, पसीना अधिक आना, दस्त होना, भूक कम लगना, छाती में जलन होना और मुंग के स्वाद में बदलाव होना आदी साइड इफ अब हम डिस्कस करेंगे कि वाइफाई एस सिरप को कैसे लेना रेकमेंड़ होता है। वाइफाई एस सिरप को दिन में दो से लेकर तीन बार लेने की सलाह देते है। तो कृपिया वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि वाइफाई एस सिरप को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। दो साल से कम उम्र के बच्चों को वाइफाई एस सिरप को डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं देना चाहिए। बल्गम को बाहर निकालने के लिए और खांसी को जल्दी ठीक करने के लिए आपको वाइफाई एस सिरप के साथ साथ हर रोज दिन में दो से लेकर तीन बार गर्म पानी की भाप लेनी चाहिए। ताकि फेफडों में जमा बल्गम पतला होकर आसानी से बाहर निकल सके और इसके अलावा आपको बर्फ वज्यादा ठंडे पानी का सेवन नहीं करना चाहिए। लगातार ज्यादा लंबे समय तक वाइफाई एस सिरप को लेना रेकिमेंड़ नहीं होता है। अगर आपको वाइफाई एस सिरप को लेते हुए एक सब्ता से भी अधिक का समय हो चुका है और आपकी खांसी अभी तक ठीक नहीं हुई है तो आपको डॉक्तर से दोबारा परामर्श लेना चाहिए। ताकि आपका डॉक्तर खांसी होने के कारण का पता करने के लिए दोबारा से जाँच करवा सके। वैसे ज्यादातर व्यक्तियों में वाइफाई एस सिरप को लेने के बाद ज्यादा नींद नहीं आती है। लेकिन यदि किसी व्यक्ति को वाइफाई एस सिरप को लेने के बाद नींद अधिक आती है या चक्कर आते हैं तो ऐसे व्यक्तियों को ड्राइविंग नहीं करनी चाहिए और ऐसी मशीनों पर काम भी नहीं करना चाहिए जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतर्क्ता की आवशक्ता होती है वाइफाई एस सिरप के साथ शराब का सेवन नहीं करना चाहिए क्योंकि वाइफाई एस सिरप के साथ शराब का सेवन करने की वज़ह से साइड इफेक्स होने का जोखिम अधिक हो जाता है और नींद आने की समस्या बहुत ज्यादा गंभीर हो सकती है ब्लड प्रेशर बहुत ज्यादा होने पर और कोई दिल से संबंधित बीमारी होने पर वाइफाई एस सिरप को बहुत ही सावधानी से दिया जाता है। इसलिए इन कंडीशन्स में डॉक्टर की सलाह के बिना वाइफाई एस सिरप को नहीं लेना चाहिए। अगर किसी व्यक्ति को वाइफाई एस सिरप या इसके किसी भी इंग्रीडेंट से एलरजी है तो ऐसे व्यक्तियों को वाइफाई एस सिरप का सेवन नहीं करना चाहिए। और डॉक्टर की सलाह के बिना प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को वाइफाई एस सिरप को नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और अगर आपका वाइफाई एस सिरप से संबंधिक कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।